नमस्कार मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel vaibhava1। आपसे आग्रह और निवेदन है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे इस चैनल पर हर दिन मेरे नए उपाय के वीडियोस डाले जाते हैं। उनके टाइमली अपडेट के लिए घंटी के निशान को भी दबाएं, जिससे कोई भी उपाय या शास्त्रीय जानकारी आपसे छूट ना जाए। धन्यवाद। नमस्कार, मैं हूं vaibhava nath sharma और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel vaibhava1। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे 20 सितंबर के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2076 मास चल रहा है अश्विन का, तिथि कृष्ण पक्ष की षष्ठी की तिथि है, शुक्रवार का दिन है, नक्षत्र है कृतिका, योग है वज्र और करण है गर। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए कोई अप्रिय सूचना आपको मानसिक रूप से आज अस्थिर कर सकती है। आज परिवार में बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद आपको लेकर के घर से निकलना चाहिए और महामृत्युंजय मंत्र का 108 बार जाप करें, जिससे किसी भी तरीके का अगर जो अप्रिय घटना का योग बन रहा है उससे आपको मुक्ति मिल सके। कार्य की रुकावट से आपको तनावग्रस्त नहीं होना चाहिए। वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए नौकरी में किसी सहकर्मी के व्यवहार से आज आपको कुछ तकलीफ हो सकती है। ओम प्रभवाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और दक्षिण दिशा की ओर मुख करके भोजन करने से आप बचें। मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए प्रेम संबंधों के लिए यह समय विपरीत कहा जा सकता है। आपको रिलेशनशिप में आज कुछ धोखा मिल सकता है या दिल दुख सकता है कि अपने साथी के व्यवहार के चलते। वाहन के प्रयोग में बहुत सावधानी रखिए। मानसिक तनाव से आपको बचना चाहिए। भगवान गणेश की पूजा आराधना आपको आज जरूर करके निकलना चाहिए। तो ओम गं गणपतये नमः मंत्र का 108 बार जाप अवश्य करिए। कर्क राशि। कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए आज लंबी दूरी की यात्रा के योग बनते हैं और इस यात्रा से आपको बड़ा व्यापारिक लाभ मिले, आपके करियर में कोई बहुत बड़ा उछाल आए, ऐसी स्थिति आपके लिए बन रही है। ओम संभवाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। साथ ही साथ अन्न का अनादर अपमान करने से आप बचें। सिंह राशि। सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए प्रेम संबंधों में भाग्य का सहयोग रहने वाला है। स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है। नियमित रूप से व्यायाम करेंगे तो आप स्वस्थ रह सकेंगे। पारिवारिक जिम्मेदारियों से मुख मोड़ने से बचना चाहिए। हनुमान चालीसा का पाठ आज आपको अवश्य करना चाहिए। कन्या राशि। कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए समस्याओं के समाधान के अवसर आपको आज मिलने वाले हैं, लेकिन आपको अपने गुस्से को नियंत्रण में रखना होगा। अपने काम को करने में बहुत जल्दीबाजी मत दिखाइए। बजरंग बाण का पाठ करना आपके लिए कल्याणकारी आज सिद्ध होने वाला है। तुला राशि। तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए आय के स्रोत एक से अधिक आज आपके लिए बन सकते हैं। ओम निधय अव्ययाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और कटु वचन, कड़वे बोल बोलने से बचना होगा। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्यक्षेत्र में उतार चढ़ाव की स्थिति आज आपके सामने आ सकती है। अचानक से कहीं आप रुपया पैसा लगा दें, वो पैसा डूब जाए, ऐसा भी हो सकता है, तो निवेश से आपको बचना होगा। ओम प्रभवे नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और नशीले मादक पदार्थों के सेवन से, उनके प्रयोग से आपको दूर रहना चाहिए।
धनुराशि। धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए घर परिवार में परिस्थितियां आपके अनुसार चलने वाली हैं। व्यापारिक स्थितियां जो हैं आपके नियंत्रण में होंगी। मांगलिक उत्सव में शामिल होने का अवसर आपको मिलेगा। अपने पिता और परिवार के बड़े बुजुर्गों का आपको आदर सत्कार करना चाहिए। नीले रंग के वस्त्रों के प्रयोग से आप बचें और साथ ही साथ शनि चालीसा का पाठ अगर आज आप करते हैं तो आपके लिए कल्याणकारी होगा। मकर राशि। मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए सामाजिक कार्य में आप रुचि लेंगे। ओम भावनाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। संपत्ति या इसके अलावा अन्यत्र कहीं शेयर मार्केट वगैरह में इन्वेस्टमेंट की प्लानिंग है तो उससे आपको बचना चाहिए। कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए रचनात्मकता आज आपकी बढ़ेगी। आपकी थोड़ी सी क्रिएटिविटी आज निकल करके आएगी जो आपके काम में भी लोगों को दिखेगी, जिससे आपको सराहना मिलेगी। लोग आपके काम को पसंद करेंगे, आपके काम की तारीफ की जाएगी और आपका काम जो है बड़ी सफलता आपको दिलाएगा। आज अपने खान पान में आपको बहुत सावधानी रखनी होगी। अपनी जो आपकी नियमित दिनचर्या है, जो एक डेली रूटीन है आपकी, उसको आपको फॉलो करना चाहिए। गलत तरीकों से लाभ लेने से आपको बचना होगा। कनक धारा स्त्रोत का पाठ करेंगे तो काम में आपको अच्छा लाभ आज मिलेगा। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए काफ़ी रुपए पैसे नुकसान के बाद, खर्च के बाद आज आपके प्रयास जो हैं आपको बड़े आर्थिक लाभ की स्थिति की तरफ लेके जाएंगे। साथ ही साथ आप अपने फ़ायदे में से जो आपके फाइनेंशियल गेन्स होने हैं, जो रुपए पैसे का आपको फ़ायदा मिलना, उसका एक बड़ा हिस्सा, एक बड़ा पोर्शन आप सेव भी कर पाएंगे, यानी संचय की तरफ आज आप प्लान कर पाएंगे। ओम कुलादि भेतने नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और दूसरे के वाद विवाद में, दूसरे के मामले में इंटरफेयर करने से, हस्तक्षेप करने से आपको बचना चाहिए। तो दोस्तों ये तो बात रही आज के 12 राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय की, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि शरीर में, आपकी बॉडी में अगर कोई रोग है, कोई बीमारी है, तो आप ये कैसे समझें कि ये बीमारी घर के किस हिस्से के वास्तु दोष से आ रही है। आपके शरीर में बीमारी होने का मतलब है या परिवार में किसी व्यक्ति के रोगी होने का मतलब है निश्चित तौर पर घर में कहीं ना कहीं कोई बड़ा वास्तु दोष होना। अगर कोई बीमारी बहुत बड़ी बीमारी है, कोई अचानक से घर में किसी को कैंसर डायग्नोज हो गया, किसी को कुछ इस तरीके की बड़ी कोई प्रॉब्लम अगर उभर करके आ जाती है, सर्दी जुकाम बुखार के बारे में यहाँ चर्चा नहीं कर रहा हूँ। वास्तु पुरुष जो है वो भूखंड में उल्टा लेटा हुआ होता है। वास्तु पुरुष के सिर का हिस्सा जो है वो ईशान कोण में यानी नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर में है। इसलिए जब भी सिर, आंख, नाक, गले के हिस्से में तकलीफ होगी तो आपको आपके घर के, आपके प्रॉपर्टी के, आपके भूखंड के, लैंड के टुकड़े के ईशान कोण की ओर आपको देखना चाहिए। अगर ईशान कोण में नॉर्थ ईस्ट में कोई ऐसा दोष होगा तो सिर से रिलेटेड प्रॉब्लम, ब्रेन से रिलेटेड प्रॉब्लम, न्यूरो प्रॉब्लम, आँख, कान, नाक, ईएनटी जिसे कहते हैं, ईयर, नोट, नोज, थ्रोट, उससे रिलेटेड कोई बड़ी प्रॉब्लम अचानक से सामने आ सकती है। वास्तु पुरुष की बाईं कोहनी जो है वो वायव्य कोण में, नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर में है। बाईं यानी लेफ्ट, दाहिनी यानी राइट, तो बाईं कोहनी जो है वो वायव्य कोण में है, इसलिए बाईं कोहनी में अगर कोई तकलीफ है तो आपको वायव्य कोण, नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर, उत्तर और पश्चिम का जो कोना होता है उस तरफ आपको ज़रूर ध्यान एक बार देना चाहिए कि कहीं उधर कोई वास्तु डिफेक्ट तो नहीं हो गया, कुछ आपने रिसेंटली कुछ ऑल्टरेशन किया हो, कोई नया कंस्ट्रक्शन किया हो जिसके कारण से वो दोष उत्पन्न हो सकता है। वास्तु पुरुष के बाएं कंधे से लेकर बायां हाथ उत्तर दिशा में है, इसलिए बाएं हाथ में जब भी कोई बीमारी हो तो भवन के उत्तर दिशा की तरफ वास्तु का विचार एक बार ज़रूर करना चाहिए कि अगर उधर कहीं वास्तु के संबंधित कोई दोष होगा तो आपके जो है बॉडी में लेफ्ट साइड में भी खासतौर पर हाथ वगैरह में प्रॉब्लम आ सकती है। वास्तु पुरुष का दाएं कंधे से लेकर के दायां हाथ पूर्व दिशा है, इसलिए दाएं हाथ में जब भी कोई बीमारी आती है तो घर की पूर्व दिशा, ईस्ट डायरेक्शन के वास्तु दोष को आपको ज़रूर देखना चाहिए। इस दिशा की तरफ आप जा करके देखिए कि कोई पुराने समय का वास्तु दोष या कोई रिसेंट आपने कंस्ट्रक्शन वगैरह किया जिसकी वजह से कोई दोष बन रहा है, तो आपको ऐसी प्रॉब्लम या परिवार में किसी व्यक्ति को ऐसी प्रॉब्लम झेलने को मिल सकती है। वास्तु पुरुष का दाईं कोहनी आग्नेय कोण में, इसलिए दाईं कोहनी में अगर तकलीफ आती है तो आग्नेय कोण, साउथ ईस्ट कॉर्नर, दक्षिण और पूर्व का कोना जो है उसे आग्नेय कोण कहते हैं। तो अगर आग्नेय कोण में कहीं कोई दिक्कत रहेगी तो दाहिनी कोहनी में आपको प्रॉब्लम, राइट एल्बो में आपको कोई ना कोई प्रॉब्लम ज़रूर आएगी। वास्तु पुरुष का पेट से लेकर के कमर तक का हिस्सा जो है वो ब्रह्म स्थान में पड़ता है, इसलिए जब भी शरीर के इन हिस्सों में कोई बीमारी के लक्षण दिखें तो ब्रह्मस्थान का विचार ज़रूर करना चाहिए। एक बार ये ज़रूर देखना चाहिए कि ब्रह्मस्थान यानी centre point of the house, पूरे घर का, पूरे प्लॉट का जो सेंटर है वहाँ पर कोई दोष नहीं कर दिया गया है। अगर वहाँ कोई दोष नहीं दिखता है तो जो घर का कंस्ट्रक्टेड पार्ट है उसके सेंटर पॉइंट में देखिए, कहीं ना कहीं आपको कोई दोष ज़रूर मिलेगा। वास्तु पुरुष के पैर से लेकर के प्राइवेट पार्ट तक, गुप्त अंगों तक का हिस्सा जो है वो नैऋत्य कोण में, साउथ वेस्ट कॉर्नर में पड़ता है। इसलिए जब भी शरीर के इन हिस्सों में बीमारी के कोई लक्षण दिखें तो घर के नैऋत्य कोण से आपको विचार ज़रूर करना चाहिए। साउथ वेस्ट कॉर्नर में अगर कहीं कोई वास्तु दोष होगा तो वो पैर से लेकर के प्राइवेट पार्ट्स, खासतौर पर महिलाओं को गायनी प्रॉब्लम वगैरह जब गंभीर होती है तो यूट्रस वगैरह निकालने की अगर सिचुएशन आए तो कहीं ना कहीं कोई ऐसा घर में बड़ा वास्तु दोष साउथ वेस्ट कॉर्नर में, दक्षिण पश्चिम के कोने में ज़रूर होता है।
वास्तु पुरुष का हार्ट और स्तन का हिस्सा, चेस्ट का हिस्सा जो है ईशान कोण और ब्रह्म स्थान के बीच में पड़ता है। इसलिए जब भी शरीर के इन अंगों में कोई बीमारी के लक्षण दिखें तो समझिए ईशान कोण, नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर और ब्रह्म स्थान के बीच का हिस्सा यानी centre point of the house का हिस्सा कहीं ना कहीं से कोई दोषपूर्ण है। अगर आप उस दोष को दूर करेंगे तो आपको जल्द ही फिर अपने स्वास्थ्य में भी आपको उत्थान दिखने लगेगा, चीज़ें फिर धीरे धीरे सुधरने लगेंगी। vastu shastra के अनुसार विश्लेषण करने के साथ जातक के ज्योतिष संबंधी विश्लेषण भी करके आप किसी निर्णय पर पहुंचे तो ज़्यादा अच्छा होता है। तो इसका तात्पर्य ये है कि वास्तु, जब आप इस तरीके के किसी गंभीर बीमारी में फंसें तो वास्तु को देखने के साथ साथ अगर उस व्यक्ति की कुंडली का भी, हॉरोस्कोप का भी सही तरीके से एनालिसिस किया जाए और उस दोनों चीज़ों का निवारण किया जाए, कुंडली से ग्रहों का और घर का वास्तु देख करके वास्तु दोष का, तो जल्द ही आपको स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से मुक्ति मिलती है। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि ये छोटे-छोटे बहुत ही शास्त्रीय, बहुत ही आवश्यक, बहुत ही ज्ञान वाले जो उपाय और टोटके, बहुत ही चमत्कारी प्रभावशाली उपाय जो आपको मेरे YouTube channel से प्राप्त होते हैं, ये निश्चित ही आप लोगों को पसंद आते होंगे। आप सभी से बार-बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर करें, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा YouTube channel vaibhava1। नमो नारायण।
मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel vaibhava1। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद।
मित्रों, यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूँ, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।